खालिस्तानी आतंकवादी गुर्पल वान्थ सिंग पन्नू के विवादित बयान के बाद देश भर में विरोध शुरु हो गया है बुद्वार को जमशेदपूर में भी हिंदू रास्ट्र सेना के और से खालिस्तान का पुतला देहन करते हुए खालिस्तान के समर्थन में विवादित बयान देने वाले गुर्पल वान्थ सिंग पन्नू को खुली चुनौती दे गई हिंदू रास्ट्र सेना के रास्ट्रिय अध्यक्ष ने पंजाब को हिंदुस्तान का अभिन्य अंग बताया और कहा कि पाकिस्तान की इशारे पर देश के बाहर बैठे गद्दार खालिस्तान का समर्थन कर यहां विद्रो फैलाना चाहते हैं गौर तरवे की खालिस्तानी आतंकी गुर्पलवन सिंग पन्नु द्वारा बिते दिनों एक विवादित बयान चारी किया गया था जिसमें 22 जुलाई को दिल्ली में एक भी तिरंगा चंडा नहीं दिखने की घोशना की गई है उसे विवादित बयान में ये भी कहा गया है कि 22 जुलाई को दिल्ली में खालिस्तान का चंडा लगेगा जिसके बाद से देश के लोगों में आक्रूश व्याक्त है खालिस्तान के भाब का पुतला जलाया गया है किसी विशेश व्यक्ति गानी जिसकी मांग खालिस्तान है उसके भाब का हमनों पुतला जला रहे है और खालिस्तान क्या है आपको जानकारी दे देना चाहता हूँ पंजाब जो हमारे हिंदुस्तान का हमारे देश का एक आटूट दिखता है जिस पर हर एक हिंदुस्तानी का हक है उस पंजाब को तोड़कर एक अलग देश बनाने की मांग करने वाले वो देश के घदार हैं वो आतगवादी हैं हमारे लिए